यह हर जगह मिलने वाली साधारण सी चीज़ आपके अमरूद के पौधों को फलों से भर देगी और ना सिर्फ ज़्यादा फल आएंगे बल्कि देखिए कि आगे फलों का साइज़ भी किस तरीके से बड़ा हो जाएगा। तो आज के वीडियो में जानेंगे कि केले की सहायता से हम अपने अमरूद के फलों का साइज़ कैसे बड़ा कर सकते हैं। नमस्कार, सुप्रभात, मैं हूं रविंद्र और आप बने हुए हैं Home Garden पर। यह हमारा एक छोटा सा अमरूद का पौधा है और जिस पर इस समय देखिए फ्रूटिंग्स जो है तैयार हो गई है और अब ये बिल्कुल उचित समय है कि आप अपने अमरूद के पौधे को तैयार करें जिससे इस पे जो फलों का साइज़ है वो बड़ा हो सके। आप हमें Instagram पर Home Garden वाईटी नाम से फॉलो कर लीजिए, वहाँ हम नए नए अपडेट्स आपके लिए लाते रहेंगे। आज के वीडियो में हम सिर्फ अमरूद के फलों का साइज़ बड़ा करने को जो है शामिल करेंगे कि अगर आपके पौधे पे फल तो बहुत आता है लेकिन उसका साइज़ इंक्रीज़ नहीं होता है, बड़ा नहीं होता है, तो आपको क्या करना है। तो जैसे ही आपके किसी भी फसल पे, वो चाहे गर्मियों की हो या बरसात की या सर्दी की, किसी भी फसल पे फ्रूटिंग हो गई हो और इसके बाद मटर से थोड़ा बड़ा साइज़ हो गया हो फल का इस तरीके से, तो अब आपको ये प्रक्रिया शुरू करनी है। तो सबसे पहले आपको पौधे में पानी दे देना है, नमी होनी चाहिए, अच्छी नमी होनी चाहिए, गहरा पानी देना है। गमले में पौधा है तो दो तीन बार वाटरिंग कर दीजिए, इससे मिट्टी काफ़ी नमी युक्त हो जाए। इसके बाद सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपको पौधे की ग्रोथ रोकनी है। अगर ग्रोथ होती रहेगी, पौधा बढ़ता रहेगा, न्यू लीफ आती रहेंगी इस तरीके से, तो पौधे के जो फल हैं उनका साइज़ नहीं बढ़ेगा। तो सबसे पहला काम तो हमें यही करना है कि पौधे को ट्रिम करना है हल्का सा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि पौधे की जितनी भी नई लीफ हैं इन्हें यहाँ थोड़ा आगे से बिल्कुल थोड़ा सा इस तरीके से कट कर देंगे और इस प्रक्रिया में हम रियायत नहीं बरतेंगे बिल्कुल। एक भी शाखा आपको छोड़नी नहीं है जो बिना कटी रहे। बस ये ध्यान रखना है कि जैसे ये फल है तो फल के बिल्कुल पास से आपको इसे नहीं काटना है। देखिए जैसे ये है, यहाँ फल लग रहे हैं तो आपको ये ऊपर से ट्रिम करना है इस तरीके से। यहाँ देखिए, कोशिश कीजिए कि बिल्कुल ऊपर से आप ट्रिम करें, क्योंकि ट्रिम करने के बाद शाखा सूखेगी। हम नहीं चाहते कि हमारे फलों के पास से आकर ये सूखे। तो चलिए इस प्रक्रिया को हम जल्दी जल्दी किए लेते हैं।
अब केला आपके अमरूद के फलों का साइज़ किस तरीके से बड़ा करेगा, इसके लिए हम एक टॉनिक बनाएँगे। और केले से टॉनिक बनाने के लिए आपको पाँच सात खूब अच्छे तरीके से पके हुए केले लेने हैं। तो उनमें से दो केले साबुत लेने हैं और बाकी केलों के आपको छिलके उतार कर अलग रख लेने हैं। तो जो हमने अलग से दो केले लिए हैं, उन्हें आपको कट करेंगे और एक प्लास्टिक के बर्तन में वो पीसेस आप इकट्ठा करते रहेंगे। केले के अंदर पोटेशियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट होता है, जो कि पौधों में फल फूल इंक्रीज करता है। तो यहाँ पर हम जो टॉनिक बनाने वाले हैं, ये सभी फलदार पौधों के साथ साथ फूलदार पौधों में भी बहुत अच्छा काम करता है। तो यहाँ पर हम केले और उसके अंदर का जो भी मटेरियल है, उसे एक बर्तन में डालकर उसमें आधा से पौन लीटर पानी डालेंगे और इसे अब छः सात दिनों के लिए इसे छोड़ देंगे। बीच बीच में आप इसे मिक्स करते रहेंगे। लगभग आठ दस दिन बाद ये फर्टिलाइज़र, ये टॉनिक जो है बनकर तैयार हो जाएगा। कुछ इस तरीके से इसका पानी जो है रंग बदल लेगा। अब आपको अपने अमरूद के पौधे के पास जाना है। अगर गमले में पौधा लगा है तो गमले में या ज़मीन पर आपको एक खूब गहरी गुड़ाई करनी है, लगभग तीन चार इंच गहरी। नीचे से मिट्टी जो है ऊपर आ जानी चाहिए। तो ये हमने एक गहरी गुड़ाई करनी है। अब आपके पास पाँच सात केले के छिलके होने चाहिए। ये इस तरीके के फ्रेश भी ले सकते हैं, पुराने भी ले सकते हैं। तीन चार किलो पुरानी गोबर खाद या कंपोस्ट खाद या बर्मी कंपोस्ट, और ये जितनी फुली डिकम्पोस्ट हो उतना ही बेहतर रहेगा। सबसे पहले गमले में अगर अमरूद का पौधा लगा है या ज़मीन पर गुड़ाई करने के बाद उसके चारों तरफ एक गड्ढा बनाना है, तने से थोड़ा दूर। और ये देखिए गड्ढा बन गया है तीन चार इंच गहरा। और जो केले के छिलके हमने लिए हैं बनाना पील, वो इस गड्ढे में डालेंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए, ये जो हम फीडिंग कर रहे हैं ना, ये लंबे समय तक काम आती है। इसके बाद जो कंपोस्ट खाद लिए वो केले के छिलके के ऊपर हम एक लेयर बनाएंगे मोटी, एक दो इंच मोटी। और ये जो फीडिंग है ये लगातार छः महीने तक आपके अमरूद के पौधों को जो है पोषक तत्व देती रहेगी। पौधा कमज़ोर नहीं होगा और फल बड़े-बड़े हो जाएंगे और मोटे आएंगे। इसके बाद जो मिट्टी है उस मिट्टी से हम इस गड्ढे को कवर कर देंगे। ये देखिए, इसके बाद हम इसे थोड़ा सा ठोंक पीट कर ठोस करेंगे, थोड़ा सा मजबूत करेंगे, क्योंकि अभी हमारे पास हमारे बनाना से बनाया हुआ टॉनिक है। ये टॉनिक ये लगभग आधा लीटर है। और सबसे पहले हम गोबर खाद की एक लेयर बिछाएंगे और ये हल्की लेयर होगी, बहुत हल्की लेयर होगी, पतली सी बस। ध्यान रखिए ये जो कंपोस्ट या गोबर खाद है ये कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ा देती है। इसके बाद जो केले से हमने टॉनिक बनाया है वो हम छिड़काव कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये एक एंजाइम के तरीके से काम करेगा। इसमें बैक्टीरियाज होंगे जो कि मिट्टी में पोषक तत्वों को बहुत जल्दी जो है बढ़ा देंगे। मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ जाएगी। इसके बाद गोबर खाद का एक छिड़काव फिर से करेंगे तो लगातार तीन चार लेयर बन जाएंगी गोबर खाद और बनाना टॉनिक की। इस तरीके से आप अपने अमरूद के पौधे में इस टॉनिक को दीजिए और फिर रिजल्ट देखिएगा। मैं पहले से नहीं बता रहा हूँ, आप खुद रिजल्ट देखिए, फिर आप अपने आप कमेंट करके बताएंगे कि हमारे अमरूद के पौधे पर बहुत अच्छे जो है फल आए हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा।